पशुपालन एवं डेरिंग विवाग पलवल के उपने देशक डॉक्टर चंदरभान सोनी ने कहा कि हर्याणा सरकार राजज में डेरी स्यक्टर का कोपरेटिव सिस्टम और मजबूत करने के लिए काम कर रही है कोपरेटिव सिस्टम के बिशाल नेटवर्क से युवाओं एवं महिलाओं को जोड़ कर आत्म निर्वर भारत का सपना साकार किया जा सकता है इसलिए सरकार ने दूद उत्पातक किसानों को और अधिक मजबूती प्रदान करने और स्वाब लंबी बनाने की दिशा में क्या ही कतम उठाए है उन्होंने बताया कि प्रती ब्यक्ती दूद की उपलबता ने हर्याना ने पड़ोसीर राज पंजाब को पचाड़ दिया है हर्याना सरकार ने छोटे किसानों और ग्रामीर छित्र के युबाओं के लिए स्वयम का काम शुरू करने के लिए हाइटेक और मिनी डेरी स्कीम चलाई है इस स्कीम के तहट 10 दुधारू पश्यों तक की मिनी डेरी खोलने के लिए पशुल लागत पर 25 प्रतिशत सबसीड़ी और 20 से अधिक दुधारू पश्यों की हाइटेक डेरी स्थापित करने के लिए ब्याज में छूर दी जाती है पलबल जिले में डेरी फार्मिंग को बड़ावा देने के लिए सरकार ने कुछ से एक योजना ही चलाई हुई है जो इस डिस्टिक्ट में भी हम लागू कर रहे हैं इसमें अलग लग तरह की उलनाए है जैसे SCSP स्कीम है हमारी जो अनुसु चिजजातियों के लोगों के लिए है बहुत अच्छी अच्छी स्कीम इसमें है जैसे इसमें 2,500 से 3,20 की लेरी वो लोग कर सकते हैं और इसमें 50% सब्सेडी उनको लेरी पर दिया जाता है इसके साथ अगर वो बकरी पार्लन या भेट पार्लन का लिकारी करना चाहते हैं तो एक लाग रुपे तक का लोण उनको दिया जाता है जिसमें मेरा नाम संदीब गोयल है और हम पलवल के निवासी है और पलवल में हमने संदीब गोयल डेरी के नाम से एक डेरी कोली थी आसे चार साल पहले और अब इसके हमारे पास ज्यादा तर एच्छफ गाए हैं साइवाल भी है और गिरगाय भी है हम यहां की ब्रीड बनाते हैं यह की तैयार कर रहे हैं ब्रीडों को गायों की अच्छा प्रोफिट है और सरकार से हमारा अच्छा सपोर्ट भी मिल रहा है इसमें हमें